नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मैट्रिक इंटर का सर्टिफिकेट डिजी लॉकर पर अपलोड। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने वर्ष 2023 तक के मैट्रिक व इंटर का सर्टिफिकेट डिजी लॉकर में अपलोड कर दिया है। विद्यार्थियों के मार्कशीट, माइग्रेशन के साथ साथ पासिंग सर्टिफिकेट को भी अपलोड कर दिया गया है। जैक ने यह कार्य चरणबद्ध तरीके से किया है। पहले वर्ष 2015 तक सर्टिफिकेट अपलोड किया गया, इसके बाद दूसरे चरण में वर्ष 2018, फिर 2021 तक का और अब वर्ष 2023 तक का प्रमाण पत्र अपलोड कर दिया गया है। अब जैक द्वारा रिजल्ट जारी होने के बाद प्रति वर्ष नियमित रूप से सर्टिफिकेट डिजी लॉकर में अपलोड कर दिए जाएंगे। विद्यार्थी अब अपना प्रमाण पत्र डिजी लॉकर से डाउनलोड कर सकेंगे। इसके अलावा प्रमाण पत्र का सत्यापन भी ऑनलाइन भी हो सकेगा। बता दें, राज्य में इंटर परीक्षा 2025 के पंजीयन व नौवीं बोर्ड परीक्षा 2024 के परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि भी बढ़ा दी गई है। गोड्डा में काली प्रतिमा विसर्जन के दौरान दो गुट भिड़े, पुलिसकर्मी घायल। Jharkhand के गोड्डा जिले के पथरा में काली पूजा प्रतिमा विसर्जन के दौरान दो गुट के बीच हुई संघर्ष में एक दर्जन से ज्यादा लोग घायल हो गए। बीच बचाव के लिए आई पुलिस टीम पर भी इस दौरान हमला किया गया। एक पुलिस दरोगा भी हमले में घायल हो गए। इस दौरान पुलिस की एक गाड़ी भी क्षतिग्रस्त कर दी गई है। घटना बीती रात की है। बताया गया है कि मूर्ति विसर्जन के लिए युवकों का एक समूह जा रहा था, तब दूसरे समूह के साथ विवाद होने पर दोनों ओर से लाठी डंडे चलने लगे। पत्थरबाजी भी हुई है। युवक के दो गुटों के बीच दुर्गा पूजा के वक्त भी विवाद हुआ था। पुरानी रंजिश को लेकर वे एक बार फिर भिड़ गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने बीच बचाव की कोशिश की तो उन पर भी हमला कर दिया गया। पीएम सुरक्षा में चूक मामला में महिला पर एफआईआर दर्ज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कारकेट में अचानक प्रवेश करने वाली महिला के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। इसको लेकर एनएसजी के द्वारा Ranchi पुलिस से रिपोर्ट मांगी गई थी, जिसके बाद इस मामले में कार्रवाई करते हुए पीएम के वाहन के आगे जानबूझकर आने वाली महिला के खिलाफ Ranchi के कोतवाली थाना में एफआईआर दर्ज कराई गई। बता दें, बुधवार को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला राजभवन से निकलकर Ranchi एसएसपी आवास से होकर रेडियम रोड से गुजर रहा था, इसी दौरान गार्डन फ्रेम नामक प्रतिष्ठान के ठीक सामने प्रधानमंत्री का वाहन वहां पहुंचा तो उसी समय संगीता झा नामक महिला सुरक्षा घेरे को तोड़कर पीएम की गाड़ी के सामने पहुंच गई। इस दौरान मौके पर मौजूद पुलिसकर्मियों ने आनन फानन में महिला को पीएम के कारकेट से बाहर निकाला।
महापर्व छठ को लेकर गुलजार हुआ फल बाजार। लोक आस्था के महापर्व छठ को लेकर फलों का बाजार गुलजार हो चुका है। राजधानी Ranchi के विभिन्न फल मंडियों में छठ पूजा में प्रयोग होने वाले सभी तरह के फल उपलब्ध हो चुके हैं। महापर्व छठ में फलों का बेहद ही महत्व होता है। यही वजह है कि Ranchi के हरमू, डेली मार्केट और चुटिया स्थित तीनों फल की मंडियों में फलों की भरमार है। फल विक्रेताओं के अनुसार इस बार सभी फलों की आवक बेहद ज़्यादा है, इसलिए फल महंगे नहीं बिकेंगे। वहीं छठ महापर्व में नारियल, गागल, नींबू, सेब, केला, संतरा, शरीफा, अमरूद और पानी फल जैसे फलों की सबसे ज़्यादा मांग होती है। अगले साल से सभी जिलों को कवर करेगी विकसित भारत संकल्प यात्रा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खूंटी से विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी झंडी दिखाई है। यह यात्रा अगले वर्ष 25 जनवरी तक सभी जिलों को कवर करेगी। यात्रा का लक्ष्य लोगों तक पहुंचने, जागरूकता पैदा करने और स्वच्छता सुविधाएं, आवश्यक वित्तीय सेवाएं, बिजली कनेक्शन, एलपीजी सिलेंडर तक पहुंच, गरीबों के लिए आवास, खाद्य सुरक्षा, उचित पोषण, विश्वसनीय स्वास्थ्य देखभाल, स्वच्छ पेयजल इत्यादि जैसी कल्याणकारी योजनाओं का लाभ प्रदान करने पर केंद्रित होगा। यात्रा के दौरान तैयार किए गए विवरण के माध्यम से संभावित लाभार्थियों का नामांकन भी किया जाएगा। यात्रा शुरुआत में महत्वपूर्ण जनजातीय आबादी वाले जिलों से शुरू होगी और 25 जनवरी 2024 तक देश भर के सभी जिलों को कवर करेगी। बोकारो से तालगड़िया लाइन पर जल्द चलेगी पैसेंजर ट्रेन। बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा खूंटी से बोकारो तालगड़िया रेलवे लाइन के दोहरीकरण का उद्घाटन किया गया। इसके साथ बुधवार से ही इस रेल खंड पर यात्री गाड़ियों के परिचालन का मार्ग प्रशस्त हो गया। संभावना है कि बोकारो से भोजूडीह के रास्ते आद्रा तक मेमू पैसेंजर चलाया जाए। चूँकि आद्रा रेल मंडल तक संपर्क की व्यवस्था नहीं थी, इसलिए जल्द संभावना है कि इस दिशा में रेलवे की ओर से घोषणा किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त जो गाड़ियां भोजूडीह तक चलती थी उसे बोकारो तक विस्तार कर दिया जाएगा। बोकारो से तुपकाडीह के बाद इस्पात नगर, चास व बांधडीह रेलवे स्टेशन के लोग यात्री गाड़ी देख सकेंगे और यात्रा भी कर सकेंगे। ओल चिक्की भाषा में अनुवादित हनुमान चालीसा का राष्ट्रपति करेंगी विमोचन। दिल्ली के लाल बहादुर शास्त्री विश्वविद्यालय से संस्कृत में बीएड कर रहे रवि लाल ने हाल ही में हनुमान चालीसा का ओल चिक्की में अनुवाद किया है। उनके द्वारा अनुवादित इस हनुमान चालीसा का राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू विमोचन करेंगी। राष्ट्रपति मुर्मू लाल बहादुर शास्त्री विश्वविद्यालय दिल्ली में 5 दिसंबर को प्रस्तावित दीक्षा समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगी। रविलाल ने अनुवादित हनुमान चालीसा की एक प्रति विश्वविद्यालय के कुलपति मुरली मनोहर पाठक को पिछले दिनों ही भेंट की थी। साथ ही उनसे इसके विमोचन की अनुमति मांगी थी, जिसे कुलपति ने स्वीकार कर लिया है।
छठ महापर्व से पहले बिहार जाने वाली ट्रेनें फुल। नहाए खाए के साथ शुक्रवार 17 नवंबर से छठ महापर्व का शुभारंभ होने जा रहा है। इसके पहले ही बिहार और पूर्वांचल के प्रवासी Jharkhand से अपने गांव जाने के लिए बेताब हैं। Ranchi से बिहार जाने वाली ट्रेन में इतना भीड़ है कि लोग गेट पर लटक कर जाने के लिए मजबूर हैं। लोग किसी भी तरह छठ पर्व पर अपने घर पहुंच जाना चाहते हैं। ट्रेनों में भीड़ इतनी है कि लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़कर भी आगे बढ़ रहे थे। यहां तक कि स्लीपर क्लास की स्थिति भी जनरल डिब्बों की जैसी ही थी। नियमावली में संशोधन के बाद सीडीपीओ की नियुक्ति का रास्ता साफ। Jharkhand में नियुक्ति नियमावली में संशोधन के बाद Jharkhand पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से चौंसठ बाल विकास पदाधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी। तीन घंटे की मुख्य परीक्षा में सफल होने पर ही नियुक्ति होगी। साथ ही प्रश्न पत्रों का पैटर्न वर्णनात्मक होगा। इस नियुक्ति परीक्षा में दृष्टिहीन अभ्यर्थियों को अब प्रत्येक पत्र में 20 मिनट का अतिरिक्त समय मिलेगा। आदिम जनजाति को अब क्षैतिज आरक्षण का लाभ भी मिलेगा। वहीं दिव्यांग अभ्यर्थियों को सक्षम पदाधिकारी से प्राप्त प्रमाण पत्र के आधार पर लिखित परीक्षा में अन्य परीक्षा की तरह सुविधा प्रदान की जाएगी। जेपीएससी ने चौंसठ पदों पर नियुक्ति के लिए आवेदन मांगने की प्रक्रिया शुरू की थी, लेकिन राज्य सरकार द्वारा आरंभ में भेजी गई नियुक्ति नियमावली में मुख्य परीक्षा का पैटर्न सहित दृष्टिहीन तथा दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए कोई दिशा निर्देश स्पष्ट नहीं था। फलस्वरूप आयोग ने महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग को पत्र भेजकर स्थिति स्पष्ट करने का आग्रह किया था। साहेबगंज में चोरी की मोबाइल बेचने वाले तीन गिरफ्तार। साहेबगंज के विभिन्न इलाकों से चोरी हुई 100 मोबाइल को पुलिस ने जब्त कर ली है। सभी फोन की बरामदगी तीन पहाड़ थाना क्षेत्र इलाके से हुई है। इस मामले में पुलिस ने तीन लोगों को हिरासत में ले लिया है। बरामद मोबाइल में Samsung, one plus, iPhone, Oppo, Vivo सहित कई अन्य कीमती हैंडसेट हैं। जानकारी के अनुसार पुलिस सूत्रों को गुप्त सूचना मिली थी कि तीन व्यक्ति ट्रेन से चोरी की हुई मोबाइल को लेकर तीन पहाड़ इलाका आ रहे हैं। इसके बाद पुलिस ने एक स्पेशल टीम गठित कर सभी को तीन पहाड़ इलाके से गिरफ्तार कर लिया है। मैट्रिक परीक्षा के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand माध्यमिक परीक्षा 2024 में शामिल होने वाले नियमित, स्वतंत्र, पूर्ववर्ती आदि छात्रों के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी गई है। बगैर विलंब शुल्क के ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि 16 नवंबर से 2 दिसंबर तक निर्धारित की गई। चालान के माध्यम से शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 6 दिसंबर है। वहीं विलंब शुल्क के साथ परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि 3 दिसंबर से 9 दिसंबर तक व बैंक चालान से शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 12 दिसंबर निर्धारित हो गई है।
सरांडा में नक्सलियों ने डाला डेरा। पश्चिमी सिंहभूम के कोल्हान रिजर्व वन क्षेत्र के जंगलों से भागकर आए भाकपा माओवादी नक्सलियों का एक बड़ा हथियारबंद दस्ता सरांडा जंगल में पिछले एक सप्ताह से डेरा डाल अपने संगठन का विस्तार करने में लगा है। यह दस्ता सरांडा जंगल के छोटा नागपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत दीघा पंचायत के जंगलों में स्थान बदल बदल कर रह रहा है। नक्सलियों के इस दस्ते व इन्हें मदद पहुंचाने वाले ग्रामीणों पर पुलिस व सीआरपीएफ के पदाधिकारी विशेष नजर रखे हुए हैं। सरांडा से नक्सलियों को भगाने हेतु पुलिस व सीआरपीएफ भी फिलहाल छोटे स्तर पर सर्च ऑपरेशन शुरू किया है।